Hello students, welcome back on your YouTube channel yashgun learning. Students, आज हम करेंगे क्लास थर्ड का lesson number 14 Ali Baba and forty thieves की exercise, question answer और इसका grammar workshop. इसका हिंदी ट्रांसलेशन हम अपनी लास्ट वीडियो में कर चुके हैं। अगर आपने इसका हिंदी ट्रांसलेशन नहीं किया है तो इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, आप वहां से कर सकते हैं। और वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले स्टूडेंट्स मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपकी स्क्रीन पर जो रेड बटन दिखाई दे रहा है उसे प्रेस कीजिए, साथ में बेल आइकन दबाइए। इसका बेनिफिट आपको ये होगा कि जैसे ही मैं न्यू वीडियो अपलोड करती हूँ तो सबसे पहले आपको इसका नोटिफिकेशन मिलेगा। ओके, तो चलिए बढ़ते हैं आगे। तो स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम करेंगे इसका कंप्रीहेंशन पार्ट। कंप्रीहेंशन में पार्ट ए में आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन दिए गए हैं जिसके तीन ऑप्शन है, तीन में से आपको राइट ऑप्शन पर टिक करना है। ओके, तो सबसे पहले देखिए first sentence, Ali Baba earned his living by. Ali Baba अपनी जीविका कमाते थे कैसे? स्टीलिंग गुड्स, सामान चोरी करके, सेलिंग क्लोथ्स, कपड़े बेच के, या सेलिंग गुड्स, लकड़ियां बेच के। तो अली बाबा अपनी अर्निंग कैसे कमाते थे स्टूडेंट्स? लकड़ियां बेच के। ऑप्शन सी होगा इसका राइट। नेक्स्ट देखिए second, Kasim was very, Kasim बहुत ही, देखिए कैसा था, ग्रीडी, लालची, मीजर, कंजूस या पुअर, गरीब। तो कैसा पर्सन था कासिम? इज वेरी ग्रीडी, बहुत ही कंजूस, बहुत ही लालची पर्सन था। तो ऑप्शन ए राइट होगा स्टूडेंट्स इसका। Marjina was the servant of, Marjina जो थी वो किसकी सर्वेंट थी? देखिए रोबर्स, लुटेरों की, या अली बाबा की, या कासिम की। तो मर्जीना किसकी सर्वेंट थी? Ali Baba. Option B right होगा इसका। नेक्स्ट बी पार्ट देखिए, tick for the right and cross for the wrong statement. सही स्टेटमेंट के लिए आपको टिक लगाना है और रॉन्ग स्टेटमेंट के लिए क्रॉस करना है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट देखिए, Ali Baba was a rich man. Ali Baba एक अमीर आदमी था। तो स्टूडेंट्स ये स्टेटमेंट रॉन्ग है, अली बाबा अमीर नहीं था, वो बहुत ही पुअर था, लकड़ियां बेच के अपना गुजारा करता था। सेकंड देखिए, the soldiers came towards the cave. गुफा की तरफ क्या सैनिक आए? तो स्टूडेंट्स ये स्टेटमेंट भी रॉन्ग है क्योंकि गुफा की तरफ सैनिक नहीं आए थे। कौन आए थे? लुटेरे, रोबर्स। थर्ड नंबर देखिए, there was the treasure of loot by the robbers. वहां पर लुटेरों के द्वारा लूटा हुआ खजाना था। तो बिल्कुल सही, ये स्टेटमेंट सही होगा। Kasim took a trunk and went to the cave with his horses. Kasim ने अपना ट्रंक लिया और अपने घोड़े के साथ वह गुफा की तरफ गया। तो स्टूडेंट्स ये स्टेटमेंट रॉन्ग है क्योंकि कासिम ने ट्रंक नहीं लिया था, क्या लिए थे? अपने बैग लिए थे और साथ में उसने हॉर्सेज नहीं लिए थे, उसने एसेज लिए थे। तो स्टेटमेंट रॉन्ग होगा। नंबर फिफ्थ देखिए, बट अनफॉर्चुनेटली, लेकिन दुर्भाग्यवश, Kasim forgot the phrase to open the door of the cave. लेकिन दुर्भाग्य से क्या हुआ कि कासिम गुफा का दरवाजा खोलने का जो प्रेस था वो भूल गया था। तो स्टेट स्टूडेंट्स ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है।
नेक्स्ट देखिए C part, filling the blanks with suitable words. Students यहाँ आपको ऊपर बॉक्स में कुछ ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से राइट वर्ड चूज करके आपको इन फिलअप्स में फिल करना है। ओके, तो इनका मीनिंग जान लेते हैं पहले। वेंट मीन्स गया, प्लान योजना, रोंग गलत, विदाउट बिना, ओपन, ओपन मीन्स खुला। ओके, तो फर्स्ट फिलअप देखिए, एट वंस द डोर, उसी तुर, उसी समय जो दरवाजा था वो क्या हो गया? ओपन, खुल गया। Second, Ali Baba enter the cave dash delay. Ali Baba ने गुफा में एंटर किया, डिले देरी की, देरी उसने देरी की थी क्या? नहीं, उसने क्या किया था? विदाउट डिले, बिना देरी किए वो गुफा में एंटर कर गया। थर्ड नंबर देखिए, द केव ओपन, उस गुफा का दरवाजा जो था खुला, एंड ही डैश इन, और वो क्या था, जब केव ओपन हुई तो वो क्या हुआ? ही वेंट इन, अंदर चला गया। Number four, the chief of the band of robbers made a, जो चीफ था रोबर्स का जो ग्रुप था उनका जो चीफ मुखिया था उसने क्या बनाई थी? एक योजना बनाई थी ना, ही मेड अ प्लान, एक योजना बनाई। देयर इज समथिंग, यहाँ कुछ ना कुछ क्या है, रोंग, कुछ ना कुछ गड़बड़ है, कुछ गलत की आशंका है। तो स्टूडेंट्स ये हुए इसके फिलअप्स। नेक्स्ट हम पार्ट करेंगे डी, आंसर दीज क्वेश्चन। नीचे कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं, उनके आपको आंसर राइट करने हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखिए, who was Ali Baba? Ali Baba कौन था? आंसर देखिए, Ali Baba was a poor man, Ali Baba एक गरीब व्यक्ति था। सेकंड देखिए, हु वाज कासिम? कासिम कौन था? You know Qasim Ali Baba का ब्रदर था ना, तो आंसर क्या होगा? Qasim was Ali Baba's brother, Qasim Ali Baba का भाई था। नेक्स्ट नंबर थर्ड क्वेश्चन देखिए, what did Ali Baba see in the forest? Ali Baba ने जंगल में क्या देखा? आंसर देखिए, Ali Baba saw a band of robbers, Ali Baba ने लुटेरों का एक ग्रुप देखा। Question number four, why did Qasim not come out of the cave? Qasim गुफा से बाहर क्यों नहीं आया? आंसर देखिए, because he forgot the place to open the door of the cave, क्योंकि वह गुफा का दरवाजा खुलने का जो प्लेस था वो भूल गया था, तो इसलिए वो गुफा से बाहर नहीं आ सका। नेक्स्ट देखिए number fifth, what did Marjina do after hearing someone speaking in the jar? Marjina ने उस जार के अंदर जब किसी को बोलते हुए सुना तो उसने क्या किया? आंसर देखिए, Marjina poured hot oil into the into the jar. Marjina ने उस जार के अंदर गर्म तेल डाला। तो स्टूडेंट्स ये हुए इसके question answer. अब हम करते हैं स्टूडेंट्स इसका next part, grammar workshop. Grammar workshop में आपको टॉपिक दिया गया है प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस। ओके, यहाँ से आपको इसके नेम से ही पता चल रहा है प्रेजेंट मतलब प्रेजेंट में जो कंटिन्यू है, जो काम आप कर रहे होते हो उस टाइम पे उसे बोलते हैं प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस। ओके, तो स्टूडेंट्स इस टेंस का फॉर्मूला क्या है कि सबसे पहले आप सब्जेक्ट लगाओगे, जो मेन करता है, जो काम को करने वाला होता है, वो लिखेंगे। देन हम हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे और हेल्पिंग वर्ब जो है प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में क्या लगती है? इज, एम, आर। सिंगुलर के साथ is, it means he she, he she it के साथ आप इज लगाओगे, और आई के साथ एम का यूज होगा और प्लूरल के साथ आर का यूज होगा, यानी कि यू वी दे के साथ आप आर लगाओगे। देन आप क्या करोगे, मेन जो वर्ब है मेन वर्ब का यूज करोगे और उसके साथ आईएनजी करोगे, यानी कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी और देन आप ऑब्जेक्ट लगाओगे। ओके, ये इसका पैटर्न है। तो चलिए देखते हैं, the baby dash in the cradle. Cradle means क्या होता है? पालना। अब देखिए इस क्रेडल में, इस पालने में बेबी क्या कर रहा है? रो रहा है ना। तो क्या करेंगे हम, सबसे पहले सब्जेक्ट क्या है? द बेबी, सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा ना, द बेबी। फिर हेल्पिंग वर्ब क्या है? ये जो बेबी है सिंगुलर है तो इसके साथ हम इज का यूज करेंगे। The baby is, then main verb cry और उसके साथ ING, the baby is crying in the cradle. Second देखिए द मदर। मदर क्या है? देखिए पिक्चर में क्या दिख रहा है आपको? मदर इस टाइम पे क्या कर रही है? खाना बना रही है। तो कैसे करेंगे इसे? द मदर, और मदर सिंगुलर है और सिंगुलर के साथ हम कौन सी हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे? इज। और क्या कर रही है? खाना बना रही है। तो यहाँ पे मेन वर्ब क्या लगेगी? कुक, और उसके साथ ING, cooking food. The mother is cooking food. Next number 3 देखिए, ही डैश फूड। अब इस पिक्चर में देखिए बच्चा क्या कर रहा है? खाना खा रहा है ना। तो क्या होगा? ही, और ही जो है सिंगुलर, अ, सब्जेक्ट है, इसके साथ हम इज का यूज करेंगे। He is eating food. Eat जो है इसकी, जो इसमें वर्ब हो रही है वो क्या है? खाना। खाने को इंग्लिश में क्या कहते हैं? ईट, और इसके साथ आईएनजी का यूज करेंगे। मीना डैश। अब मीना क्या कर रही है? देखिए यहाँ मीना है, रो रही है। रोने को इंग-, अ, इंग्लिश में क्या कहते हैं? वीप। तो मीना, मीना सिंगुलर है और हम सिंगुलर के साथ किसका यूज करेंगे? इज का। Meena is weeping. Next number 5 देखिए, नेहा इज लाफिंग। इस तरह से स्टूडेंट्स हम ये जो grammar workshop present continuous tense हम कंप्लीट करेंगे। अब हम करते हैं नेक्स्ट vocabulary पार्ट। vocabulary में देखिए आपको सिनोनिम्स एंड एंटोनिम्स टॉपिक दिया गया है। इट मीन्स एक वर्ड आपको नीचे दे रखा है और इस वर्ड का आपको एक सिनोनिम बताना है और एक एंटोनिम बताना है। इट मीन्स अपोजिट वर्ड बताना है। ओके, तो सिनोनिम्स क्या होता है? सेम वर्ड, जो इस वर्ड के, जिसका मीनिंग बिल्कुल इस वर्ड के जैसा हो, और एंटोनिम्स मीन्स उसके अपोजिट हो। ओके, तो वाइड, वाइड होता है चौड़ा, और इसका सिनोनिम क्या होगा? ब्रॉड। ब्रॉड मीन्स भी चौड़ा होता है। और एंटोनिम देखिए इसका क्या होगा? नैरो, इट मीन्स तंग। सेकेंड देखिए रिस्पेक्ट, रिस्पेक्ट आदर करना, रिगार्ड भी आदर करना होता है, और डिसरिस्पेक्ट मतलब अनादर करना।
लवली, लवली होता है प्यारा, स्वीट भी कह सकते हैं, प्यारा बोलते हैं ना, बहुत स्वीट लग रहा है। और अगली होता है भद्दा, इसका अपोजिट होगा, एंटोनियम होगा। ह्यूज, ह्यूज क्या होता है? बहुत बड़ा, विशालकाय, एनॉर्मस में विशालकाय, बड़ा। और इसका ये तो सिनोनिम हो गया ह्यूज का। अब इसका एंटोनियम देखिए क्या होगा? स्मॉल, छोटा। पुअर, पुअर का सिनोनिम देखिए क्या होगा? नीडी, जरूरतमंद। और इसका एंटोनियम रिच, अमीर। ऑप्टिमिस्ट मीन्स क्या होता है? आशावादी। इट मीन्स ड्रीमर भी कह सकते हैं इसका सिनोनिम, या फिर होपर, जो जिसको उम्मीद हो, ठीक है, आशावादी। इनका एंटोनियम देखिए क्या होगा? होपलेस, निराशावादी। तो स्टूडेंट्स इस तरह से आप सिनोनिम और इसके एंटोनियम्स राइट करोगे। नेक्स्ट है जी पार्ट क्रिएटिव राइटिंग का दिया गया है पिक्चर कंपोजिशन। यहाँ स्टूडेंट्स ये पिक्चर आपको दिखाई दे रही है, इस पिक्चर को देख के आपको कुछ सेंटेंसेस राइट करने हैं, ये आप अपने आप करोगे। तो स्टूडेंट्स यहाँ कंप्लीट होता है हमारा लेसन नंबर 14। आई होप आपको अच्छे से क्लियर हुआ होगा। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट लेसन के साथ। Thank you.